उत्तर प्रदेश के सीम योग आधितिनात के अयोध्या दोरे पार राम जर्म भूमी के मुखे पुजारी आचारी सतियन रिदास ने कहा है कि सीम का आना तो सवाभाविक है अगर सीम नहीं आते तो कोई भी काम सुचारू रूप से नहीं हो पता वे विकास कारियों का जायजा लेंगे सीम जिस उद्दिश से आ रहे हैं वो बहुत अच्छा है इसे कई सारे अधूरे कारियों पूरे हो जाएंगे देख़्ीं बहुत अच्छी बात है क्योंकि मुख посто मंद्री कि आना तो सभाविक है क्योंकि यहopen कार्य कर्म चल लेहे हैं जो जो भी है विकास का जुद्या का बरिकास कि हो सब इस प्रकार से दी मुखो मंत्री की यहां आया नहीं करते तो कोई भी काज सुचारी रूप से हो नहीं पाता है इसलिए मुख्मंद्री जी का यहां आना बहुत आवसक है क्योंकि इस समय इतनी भीड चल रही है रामलेला की दर्सन में जिससे तमाम परिसानियां हो रही हैं उनकी नियंत्रन करने में यह सब देख करके उस सुझाव देंगे साधरी साथ जो यहां के विका जैसा कि बता चला है कि उनके केमिनेट मंत्री भी आएंगे और प्रांतों की आएंगे पूरा देश के लिए पूरे देश के लिए किसी ने किसी समय वो सब के सभाएंगे रामला का दर्सन करेंगे यह दर्सन के सभाग उनलों को प्राप्त होगा तो इस उद्देश से जो पानिय मक्मंते जी वो बहुत अच्छी बात है इसे जतने भी काज अधोरे परे हैं वो चालू हो जाएंगे और अच्छी परकार से संपन हो जाएंगे अजुद्या का जो विकास की बात उनोंने नेशित किया है उस इस्तित में नगरी परेटन नगरी के रूप में कार्जिए कराना जेस है वे सबी कार्ज पूरा हो जाएंगे इसने मुक्हमंते जी काचा बरावर आना यही दरसादा है कि किस परकार से उनकी लगन इसे ना मंदिर के पृति अज१्या के पहलثि और यहां के जनता के प्रती मुतन पर देश के जनता के प्रती देश के जनता के प्रती